आज की रेसिपी बहुत ही अलग और यूनिक होगी, जिसको हम bakla, balar, broad bean, fawa bean या हॉर्स बीन बहुत सारे नामों से जानते हैं। आपके यहाँ इसको क्या बोलते हैं कमेंट में ज़रूर बताइएगा। इस तरीके का ये पेड़ होता है। देखिए इस तरीके से इसकी बीन्स होती है और इसमें जो फूल रहते हैं उसको निकाल के हम इसको तैयार करते हैं। ये सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी और बहुत ही यूनिक है। इसको एक बार ज़रूर बना के ट्राई कीजिएगा। चलिए हम स्टार्ट करते हैं। So hello friends, welcome to my channel, hope you all are good. सबसे पहले हम इसको दोनों तरफ से इसका छील लेंगे, जैसे रेशा होता है उसको हम निकाल लेंगे। सभी को पहले हम निकाल लेंगे। उसके बाद हम इसको अच्छे तरीके से धो लेंगे। धोने के बाद हम इसको छोटे-छोटे टुकड़ों में एकदम काटेंगे, क्योंकि ये बहुत ही सॉफ्ट होता है तो ये बहुत जल्दी पक जाता है। इसके अंदर बीज होता है जिसको बीन्स बोलते हैं, वो ड्राई बीन्स भी होता है। इसको भी एक तरीके की ये सब्जी होती है, उसको भी हम बना के खा सकते हैं। इस तरीके से मैंने इसको छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है। अब हम लेंगे साथ में चार छोटे-छोटे आलू, उसको भी हम एकदम छोटे-छोटे पीसेस में काट लेंगे इस तरीके से। ना तो ज़्यादा बड़ा ना छोटा, एकदम मीडियम साइज़ में हम इसको इस तरीके से काट लेंगे। इस सब्जी को बनाने के लिए हमको चाहिए प्याज, उसको भी छील के हम स्लाइसेस में काटेंगे, छोटे-छोटे टुकड़ों में नहीं काटेंगे। धो के हम उसको स्लाइस में काट लेंगे। आठ से दस कली मैंने लहसुन ले लिया है, उसको भी हम स्लाइस में काट लेंगे। आप चाहें तो दरदरा खून के भी इसको डाल सकते हैं। इस तरीके से मैंने काट लिया है। इसको मोस्टली लोहे की कढ़ाई में, आयरन की कढ़ाई में बनाते हैं। अब मैंने इसमें डाल दिया है तीन चम्मच सरसों का तेल, एक चम्मच जीरा, एक चम्मच मेथी, एक चम्मच राई, एक चम्मच अजवाइन और एक चम्मच सौंफ। एक तेज पत्ता डाल देंगे इसमें। हरी मिर्ची को स्लाइस में काट के उसको भी डाल देंगे। लहसुन जो हमने काटा है उसको भी डाल देंगे। जब हमारा तड़का गोल्डन ब्राउन हो जाएगा तो हम इसमें डाल देंगे प्याज।
उसको भी हम अच्छी तरीके से पका लेंगे। ये बहुत सारे डिसीज़ में काम आता है, जैसे एलर्जी हो किसी को, डायरिया हो या फिर कैंसर पेशेंट्स हो, डायबिटीज़ में, ये बहुत सारी चीज़ों में फ़ायदेमंद है। अब हम इसमें डाल देंगे हल्दी और आलू। इसको मिक्स कर लेंगे, इसका कलर बहुत ही अच्छा आएगा, इसलिए हमने पहले हल्दी को डाल दिया है। धनिया हम नहीं डालेंगे, नहीं तो ये चिपकने लगेगा। अब हमने डाल दिया है इसमें बकला। इसको डाल के हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें डाल देंगे नमक स्वाद अनुसार। नमक इसलिए हम पहले डाल देंगे ताकि ये थोड़े जल्दी से पक जाएगा। और इसको मिक्स करके हम ढक के कम से कम चार से पाँच मिनट स्लो फ्लेम में अच्छे से इसको पका लेंगे। बीच-बीच में हम इसको चेक करते रहेंगे। अगर ये नहीं पकेगा तो हम इसको फिर से दो से तीन मिनट और पका लेंगे। अब ये आधा कुक हो चुका है। इसमें हमने टमाटर को काट के इस तरीके से डाल दिया है। धनिया पाउडर एक चम्मच, आधा चम्मच खटाई का अमचूर, कश्मीरी लाल मिर्च आप इसमें ऐड कर सकते हैं, मैंने हरी मिर्च का यूज़ किया है। अब हम इसको ढक के अच्छी तरीके से पका लेंगे। इसमें मैंने दो से तीन चम्मच पानी डाल दिया है ताकि ये अच्छे से एकदम पक जाएगा। जब आप आयरन की कढ़ाई में बनाते हैं तो थोड़ा कालापन ज़रूर आ जाता है, लेकिन ये बहुत ही अच्छा होता है। देखिए हमारी सब्ज़ी पक चुकी है। अब हम इसमें डाल देंगे गरम मसाला आधा चम्मच और धनिया पत्ती डाल के इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। हमारी एकदम टेस्टी और यूनिक सी सब्ज़ी बनके तैयार हो चुकी है। अगर आपको मेरा video अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा। बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए ताकि नेक्स्ट video में मैं आपसे ज़रूर मिल सकूं। Thank you so much.